हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर याद दिलाना चाहूँगा कि कल के दिन भी बहुत सारे वीडियोस आए थे, नोटिफिकेशन का इशू हुआ था, इसलिए सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए, उनको स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड FREE STOCK MARKET CLASSES को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं एक इंपॉर्टेंट डेटा के ऊपर। ये कौन सा डेटा है? ऑब्वियसली यहाँ पे कितने मतलब बोलते हैं ना ऐसे दिन रहेंगे जहाँ पे बाजार को छुट्टी रहेगी, उसके हिसाब से हम लोग शुरुआत करेंगे। आप सब लोगों को पता है आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहने वाले हैं, इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट खबरें हम लोग देखने वाले हैं। बट इस हफ्ते की बात करें, मार्केट पाँच दिन नहीं बल्कि सिर्फ चार ही दिन यहाँ पे चलने वाला है। ऐसा क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे हम लोगों को यहाँ पे, अ, एग्जैक्टली देखा गया तो यस, फिफ्टींथ अक्टूबर फ्राइडे का दिन दशहरा है यहाँ पे, इसके कारण यहाँ पे बाजार क्लोज रहने वाला है। सो पहले चार ही दिन यहाँ पे बाजार चलने वाला है, तो इस पॉइंट को भी आपको पता होना चाहिए। तीन दिन की छुट्टी यहाँ पे बैक टू बैक हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, सैटरडे संडे बाय डिफॉल्ट रहने वाला है। देन अगर आप लोग यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखोगे तो नाइनटीन्थ अक्टूबर दोस्तों, यस, उसके बाद भी अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे भी हम लोग को छुट्टी देखने को मिल रही है। मतलब पंद्रह तारीख को यहाँ पे छुट्टी, राइट, सोलह सत्रह सैटरडे संडे छुट्टी, सिर्फ अठारह तारीख को बाजार चलेगा, वापस उन्नीस को छुट्टी। मतलब ऐसा रहने वाला है कि छुट्टी में एक दिन बाजार यहाँ पे चलने वाले सिर्फ मंडे के दिन। सो सिर्फ ये आपको पता होना चाहिए, दैट्स इट, इतना ही ये बात मैं आपको बताना चाह रहा था। सो चलिए अभी आ जाते हैं इंपॉर्टेंट न्यूज़ की ओर। सो दोस्तों, यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़। यस, आप देख सकते हैं इस हफ्ते में all the focus of domestic investor will shift to September quarter earnings, मतलब क्वार्टर टू के रिजल्ट के ऊपर सभी लोगों का फोकस है, क्योंकि यही से हमें पता चलेगा कि कौन सी कंपनी एक्चुअल में दम रखती है इस तेज़ी में पार्टिसिपेट करने के हिसाब से, राइट। ये तेज़ी आगे भी कंटिन्यू रहेगी तो वो भी स्टॉक्स भाग सकते हैं जिसके फंडामेंटल्स खराब है, नंबर्स खराब है, बट हमें हमारी साइड से अच्छे कंपनीज में ही कंटिन्यू करना है। सो कल के दिन भी मैंने एक वीडियो बनाया था, बबल वाला स्टॉक, मुझे तो वहाँ बहुत ही भयंकर डेंजरस स्टॉक लगता है, फिर भी वो हंड्रेड परसेंट रिटर्न देके जा चुका है। ठीक है, अभी हम लोग बात करेंगे इस हफ्ते की, तो दोस्तों पचास कंपनीज अपने नंबर डिक्लेयर यहाँ पे करने वाली है। एंड सैटरडे बाजार इवन दो बंद भी रहता है, बट आपको पता है सैटरडे के दिन भी यहाँ पे नंबर्स आ जाते हैं। सो अगर मैं बात करूँ तो देखिए इन्फोसिस के नंबर है, विप्रो के है, माइंड ट्री के है, एच सी एल टेक्नोलॉजी है, एच डी एफ सी बैंक मतलब सैटरडे का दिन रहेगा उनके नंबर्स, एंड एवेन्यू सुपरमार्ट ये भी शायद से सैटरडे के दिन ही नंबर अपने पेश करते हैं। तो ये कुछ टॉप नॉच कंपनीज है जिनके नाम मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया। ऐसे बहुत सारी कंपनीज आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे। सबसे ज़्यादा फोकस की बात करें तो ऑब्वियसली किसके ऊपर रहने वाले हैं, आईटी सेक्टर, क्योंकि अगर हम लोग टीसीएस की बात करें सो टीसीएस के जो नंबर्स हैं यहाँ पे एक्सपर्ट के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे कैसे थे, स्लाइटली लोअर देन एक्सपेक्टेड, मतलब एस्टिमेशन से हम लोगों को थोड़ा कम ही यहाँ पे देखने को मिल रहे थे, जिसका मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये चीज़ें चलती रहती है। इतना हायर लेवल का मतलब कंपनी रहता है, उनके नंबर्स रहते हैं, तो एस्टिमेशंस को बीट करना मतलब बहुत ही नेक्स्ट लेवल डिफिकल्टी लेवल वहाँ पे रहता है। बट अगर कंपनी ग्रोथ दिखा रही है एंड अच्छा परफॉर्मेंस करे तो कोई भी डरने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ। तो इसीलिए यहाँ पे आईटी कंपनीज के और भी ज़बरदस्त फोकस यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो yes, economic data, economic data यहाँ पे आने वाला है, जो कि हमेशा हम लोगों को देखने को मिलता है। कौन सा, सितंबर का सीपीआई इन्फ्लेशन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कितना रह सकता है यहाँ पे, expected to be below the 5% mark. अभी देख लेते हैं कि एक्चुअल में कितना आता है। एंड अगस्त की अगर हम लोग इंडस्ट्रियल आउटपुट डेटा की बात करें तो वो भी यहाँ पे रिलीज होने वाला है दोस्तों। उसी के साथ साथ डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन की बात करें सितंबर का, वो भी हम लोग को थर्सडे के दिन ये सारी चीज़ें हम लोग को रिलीज होते हुए देखने को मिलेगी। ये जो इंडस्ट्रियल आउटपुट है वो ट्यूसडे के दिन हम लोग को ये डेटा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देन एक और हम लोग को वीकली डेटा यूजुअली देखने को मिलता है, कौन सा, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का। यस, जो वीकेंड अभी हम लोग को देखने को मिला 8 अक्टूबर का, एंड बीओटी का, बीओटी मतलब बैलेंस ऑफ ट्रेड का जो डेटा है, ये दोनों डेटा फ्राइडे के दिन यहाँ पे रिलीज होने वाले हैं। ये हर वक्त यहाँ पे चलता रहता है। जैसे मैंने कहा, इसमें अगर कोई एबनॉर्मल एक्टिविटी हो जाती है, बहुत ही अप्स एंड डाउन्स होते हैं, तब जाके वो थोड़ी सी ब्रेकिंग न्यूज़ बनती है, वरना ये डेटा तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे चलता ही रहता है। तीसरी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यहाँ पे यस लिस्टिंग की, आप सभी लोगों को पता है एक आईपीओ ऑलरेडी बाजार में यहाँ पे आ चुका था, Aditya Birla capital, uh, Sun Life AMC की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो राइट, तो देख लेते हैं कि परफॉर्मेंस इनका यहाँ पे कैसा रहता है, लिस्टिंग कैसी होती है, उनका जो डेब्यू हम लोग को देखने को मिलने वाला है। लास्ट आईपीओ जो था पारस डिफेंस का, वो तो हम लोगों ने देख लिया, अनफॉर्चुनेटली वो नहीं लगा हम सब लोगों को, मतलब बहुत ही कम लोगों को वो लगा होगा, राइट, क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही ओवर सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला था। जिनको लगा है ऑब्वियसली उनकी तो मतलब लॉटरी लग गई है, मतलब दिवाली आने से पहले उनकी दिवाली हो चुकी है, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं, तो अच्छी बात है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें कोरोना वायरस एंड वैक्सीनेशन की, यस ये तो भी हम कह सकते हैं अभी थोड़ा थोड़ा ये भी न्यूज़ क्या हो रहा है, पॉजिटिव वे से जाते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि पहले कोरोना कैसे था, सबसे एक नेगेटिव न्यूज़ थी जो कि बाजार के लिए कभी भी कोरोना के केसेस बढ़ते थे। कोविड के वजह से बाजार को कोई चिंता नहीं थी, कोविड के वजह से लगने वाला लॉकडाउन ये बाजार को पसंद नहीं था, क्योंकि लॉकडाउन लगने के कारण इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रुक जाती थी। बट फिलहाल की बात करें ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं केसेस लोअर ही देखने को मिल रहे हैं। फिलहाल 25,000 से भी हम लोग को कम केसेस फिलहाल तो देखने को मिल रहे हैं। एंड अभी का लेटेस्ट शायद से मैंने किधर तो पड़ा 18,000 से भी कम। सो हम कह सकते हैं कि बहुत ही कम केसेस हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। एंड सबसे अच्छी बात यह है वैक्सीनेशन, मतलब दोनों अच्छी चीज़ें, मतलब जो बुरी चीज़ है वो कम हो रही है एंड जो अच्छी चीज़ है वैक्सीनेशन जो बढ़ रहा है वो अच्छी चीज़ है। मतलब ये दोनों चीज़ें हम कह सकते हैं जो बाज़ार का जो खतरा था यहाँ पे थर्ड वेव के हिसाब से वो तो अभी तक इंडिया को देखने को मिला भी नहीं, राइट। आरजे ने भी वैसे भी एक बात बोली थी कि थर्ड वेव आएगा ही नहीं, वो भी एक उन्होंने इंटरव्यू में यहाँ पे बोला था। मतलब हम कह सकते हैं कि सच होते हुए साबित यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड थर्ड वेव मतलब क्या, उन्होंने ये भी बताया था कि केसेस बढ़ सकते हैं बट लॉकडाउन जैसी स्थिति साबित नहीं होगी। सो बहुत ही अच्छी बात है, बट स्टिल हम यहाँ पे कह सकते हैं एक तो एक लटकती हुई तलवार अभी भी है क्योंकि फेस्टिवल सीजन, यस अभी तो ये फेस्टिवल सब कुछ स्टार्ट हम देख सकते हैं, दशहरा है, ईद है, ऐसे बहुत सारे फेस्टिवल, आगे जाके क्रिसमस भी रहने वाला है। तो इसमें कैसे होता है, शॉपिंग के लिए बहुत सारे लोग यहाँ पे भीड़ इकट्ठा हो जाती है, तो प्रॉब्लम थोड़ी बहुत यहाँ पे हो सकती है। बट उस लेवल का तकलीफ जो सेकेंड वेव देखने को मिला था शायद से उतना वापस हम लोग को शायद से आते हुए देखने को ना मिले। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं बहुत ही अच्छा खासा डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। एंड सिर्फ इंडिया में नहीं, ग्लोबली भी अगर आप देखोगे, यूएस की बात करें, ब्राज़ील की बात करें, France, Iran, Spain, Italy, Mexico की बात करें, जितने भी ये कंट्रीज है उनमें भी हम लोग को सेम डाउन ट्रेंड ही यहाँ पे कंटिन्यू होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हाँ, कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ पे थोड़ा बहुत चिंता अभी भी हम लोग को देखने को मिल रही है। बट इंडिया की बात करें दोस्तों तो यस डेफिनेटली इंडिया में बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन दोस्तों अगर नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो यस किसके ऊपर फोकस रहने वाला है एंड पूरा ये ग्लोबली फोकस रहने वाला है, US bond yield. US bond yield की बात करें दोस्तों तो अभी वो 1.6 तक हम लोग को यहाँ पे जाते हुए देखने को मिल रहा है। जितना ये बॉन्ड यील्ड बढ़ते चला जाएगा ऑब्वियसली बाजार के लिए ये खतरा रहेगा, हम ऐसा भी यहाँ पे कह सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है सर, मतलब यहाँ पे अगर आपको अच्छे रिटर्न्स मिलना शुरू हो गए तो आप इक्विटी में क्यों रहोगे, और वैसे भी इक्विटी ने इतना अच्छा खासा रिटर्न दिया है तो थोड़ा ना थोड़ा बाजार को एक्सक्यूज़ मिल जाता है कि यहाँ का पैसा इक्विटी का यहाँ पे थोड़ा सा शिफ्ट हो जाए। सो ये बॉन्ड यील्ड की अगर हम लोग बात करें लगातार यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, 1.6 तक यहाँ पे जा रहा है, इसके ऊपर फोकस रखो। एंड और एक ऐसी चीज़ है, कौन सा, यूएस डॉलर इंडेक्स, ये भी मैंने आप लोगों को बताया। जब यूएस डॉलर इंडेक्स दोस्तों यहाँ पे ऊपर जाना शुरू हो जाता है तो आप बोल सकते हो कि बाजार के लिए क्या है, मतलब ये ऐसे पैरामीटर्स है जो कि बाजार इंडियन मार्केट को पसंद नहीं, आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो। अभी पहले 92 के आसपास था, अभी 94 के लेवल के भी ऊपर ओवर द 94 लेवल्स हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो ये जो यूएस डॉलर इंडेक्स रहता है ये जितना जितना ऊपर जाएगा हम कह सकते हैं हमारे बाजार के लिए उतनी खास न्यूज़ नहीं रहती है। सो इसके ऊपर भी हम लोगों ने यहाँ पे फोकस बनाए रखना है। अब ये डॉलर इंडेक्स ऊपर जा रहा है, मतलब ये क्या इंडिकेशन दे रहा है कि जो एक्सपेक्टेशन है कौन सा वाला, जो फेड ने बताया कि वो टैपरिंग करने वाले नवंबर से करने वाले हैं, वो यहाँ पे शायद से हम बोल सकते हैं क्या हो रहा है, हकीकत में ये तब्दील हो सकता है। ये एक बात यहाँ पे फिलहाल यूएस डॉलर इंडेक्स हमें बता रही है। ये जितना ऊपर जाएगा टैपरिंग के एक्सपेक्टेशन बढ़ सकते हैं, एंड टैपरिंग अगर शुरू हो जाती है तो बाजार को एक मस्त एक्सक्यूज मिल जाएगा, कारण मिल जाएगा कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर ली जाए। बट अभी भी यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट है कुछ एक्सपर्ट्स में, जैसे कि कुछ एक्सपर्ट ये भी बता रहे कि ये जो टैपरिंग है शायद से यहाँ पे और भी डिले हो सकती है। मुझे भी ऐसा लगता है कि शायद से रेट एंड टैपरिंग डिले ही यहाँ पे हो जाएगी, क्योंकि अभी तक उन्होंने फिक्स नहीं बोला है कि होगा करके, उन्होंने कमिंग सुन इतना ही यहाँ पे बोला है। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके ऊपर हम लोग फोकस रखेंगे। इसका आउटकम किसी को भी नहीं पता है, वो तो फेडरल रिजर्व क्या करेगा उसके ऊपर सभी लोगों की निगाहें रहने वाली है।
देन दोस्तों हमेशा की तरफ F I S D S का डेटा, फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं बॉन्ड यील्ड ऐसे बढ़ रहा है जिस तरीके से, उसी के साथ साथ डॉलर इंडेक्स की भी अगर हमें बात करें तो वो भी हम लोगों को यहाँ पे डॉलर इंडेक्स की बात करें वो भी बढ़ रहा है। तो यहाँ पे हम लोग को प्रेशर ही यूजुअली देखने को भी मिल सकता है। तो अभी तक साढ़े तीन हज़ार करोड़ का नेट सेलिंग फॉरेन इन्वेस्टर से देखने को मिल रहा है। बट साइमल्टेनियसली अगर आप चेक करोगे यहाँ पे डीआईएस मजबूत तरीके से यहाँ पे बाइंग करते हुए देखने को मिल रहा है एंड डीआईएस के साथ रिटेल इन्वेस्टर का भी पार्टिसिपेशन बहुत ही ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो yes, crude oil, crude oil ज़बरदस्त आग की तरह भाग रहा है दोस्तों। अगर हम लोग ब्रेंट की बात करें, हमारा है ब्रेंट एटी टू, 82 को क्रॉस यहाँ पे कर लिया, 82.58 डॉलर प्रति बैरल, इतना हायर लेवल पे क्रूड ऑयल जाते हुए हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो, क्या ये बुरी बात है? ऑब्वियसली इंडिया इंपोर्टर है क्रूड ऑयल का, 80% हम लोग उससे भी ज़्यादा इंपोर्ट करवाते तो हमारा इंपोर्ट बिल तो बढ़ ही जाता है। सो क्रूड ऑयल यहाँ पे एक्सपेक्टेशन रखी जा रही है कि और भी मतलब शायद से 90 तक भी हम लोगों को टच होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो, देख लेते हैं क्रूड ऑयल का परफॉर्मेंस आगे जाके कैसे यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट बात करें तो गोल्ड की, तो गोल्ड अभी भी हम लोग को सेमी रेंज 50 अभी तक क्रॉस नहीं हो रहा है। बट गोल्ड में बार बार आपको बताता हूँ, गोल्ड इक्विटी है ऐसे चीज़ें लॉन्ग टर्म वाले में हमेशा पैसा बनता ही बनता है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, यस यहाँ पे डॉलर की बात करें, इंडियन रुपी अभी वीक होते हुए देखने को मिल रहा है, 75 फिलहाल अभी क्रॉस होते हुए देखने को मिल रहा है डॉलर का। ये इससे पहले भी हुआ था बट इस लेवल पे डॉलर टिक नहीं पा रहा था। अभी देखना है क्या डॉलर यहाँ पे टिक पाएगा कि नहीं। आप एक साल का चार्ट पैटर्न देखना, ये देखिए इसके पहले भी ये 75 के आसपास गया था, वहाँ पे टिक नहीं पाया एंड नीचे गिरावट देखने को मिली। सो जब भी जब भी डॉलर वीक यहाँ पे रहेगा इंडियन मार्केट को ये सारी चीज़ें अच्छी लगने यहाँ पे वाली है। सो इसके ऊपर भी आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। नेक्स्ट अगर बात करें तो एज यूजुअल ऑप्शन चेन की बात करें जो कि ट्रेडर लोगों के लिए, एफ एन ओ वालों के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लोजेस्ट सपोर्ट लेवल की बात करें तो यहाँ पे सत्रह आठ सौ का यहाँ पे देखने को मिल रहा है एंड क्लोजेस्ट स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस की बात करें तो अठारह हज़ार पे देखने को मिल रहा है। इसलिए दो सौ पॉइंट का फिलहाल हम लोगों को अभी के हिसाब से ये बात कर रहा हूँ मैं, दो सौ पॉइंट का एक गैप फिलहाल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इसमें पहले हम कह सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा खेल होते हुए देखने को मिल जाएगा। उसके बाद ये तो डेटा हम लोगों को डेली बेसिस के ऊपर चेंज होते हुए देखने को मिल जाता है। सो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट खबरें थी वो सारी यहाँ पे कवर कर ली है। इस हफ्ते की बात करें तो बाजार सिर्फ चार दिन चलेगा, बट उसके बाद छुट्टी, देन अगेन छुट्टी, देन अगेन छुट्टी, देन सिर्फ मंडे को वापस बाजार स्टार्ट एंड देन अगेन एक और छुट्टी। सो हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा छुट्टियाँ यहाँ पे रहने वाली है, बाजार बहुत ही कम हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। बट ठीक है, चलिए यहाँ पे इस वीडियो को यहीं पे रोक लेते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, अपडेट्स अच्छे लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।